अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अगर आप चाहते हैं कि आपका Online Business, आपकी वेबसाइट, आपके online product top search result में आए, तो आपका ये प्रोग्राम देखना बहुत ज़रूरी है। इस प्रोग्राम में हम SEO को डिस्कस करेंगे कि आप किस तरह अपना Online Business, अपनी ऑनलाइन प्रोडक्ट और अपनी वेबसाइट को टॉप Search Engine में ला सकते हैं। मैं हूं आयशा मतीन और हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं IT expert Sagheeruddin Shahzad sir. Welcome sir.
Thank you.
Sir, सबसे पहले हमें ये बताइए कि SEO का क्या मतलब है, इसके हवाले से हमारे नाज़रीन को थोड़ा बताएं आप।
आपने ये जो प्रोग्राम स्टार्ट किया है Search Engine Optimization के हवाले से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान में, क्योंकि Search Engine Optimization की ज़रूरत बहुत ही ज़्यादा है इस वक्त। तो ये जो प्रोग्राम है ये हमने स्टार्ट किया Search Engine Optimization के हवाले से। जो SEO है, SEO actually कहते हैं Search Engine Optimization को।
ओके।
अब ये Search Engine Optimization होती क्या है? ये एक ऐसा प्रोसेस है जो आप अपनी वेबसाइट पे, अपनी ऑनलाइन प्रोडक्ट पे एक प्रोसेस करते हैं, उसको ऑप्टिमाइज करते हैं Search Engine के हवाले से, ताकि आपकी वेबसाइट, आपकी प्रोडक्ट या आपका कोई भी Online Business है वो Search Engine में टॉप रिजल्ट्स पे आए। अब टॉप रिजल्ट्स पे क्यों लाना चाहते हैं?
ओके।
ऑब्वियसली आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे यूजर्स हैं, बहुत सारे ऐसे जो आपके बायर्स हैं, वो बायर्स जब आपकी वेबसाइट को देखते हैं, जब भी गूगल पे आते हैं तो सबसे पहले एक कीवर्ड टाइप करते हैं।
जी सर।
जब वो कीवर्ड टाइप करते हैं तो उसको कुछ रिजल्ट्स नजर आते हैं। जब रिजल्ट्स नजर आते हैं तो वो ओनली जो टॉप 10 रिजल्ट्स होते हैं, एक पेज पे ऑलमोस्ट 10 रिजल्ट्स होते हैं। आपने देखा होगा गूगल पे नेविगेशन के नीचे सबसे ऊपर जो होती है वो एड्स होती हैं, एड्स के नीचे मैप्स होते हैं, मैप के नीचे आपके ऑर्गेनिक सर्च रिजल्ट्स होते हैं।
जी सर।
तो आपका भी ये एक्सपीरियंस हुआ होगा कि जब भी आपने किसी भी वेबसाइट को फाइंड करना है, कोई भी जब कीवर्ड आप लिखती हैं तो टॉप जो 2 और 3 और 5 जो टॉप रिजल्ट्स हैं आप उन्हीं को क्लिक करती हैं, क्योंकि अगले क्लिक पे नहीं जाती, अगले पेज पे नहीं जाती।
जी सर।
तो ये एक प्रोसेस होता है कि आप अपनी वेबसाइट पे उसको सर्च इंजन ऑप्टिमाइज करें अपनी वेबसाइट को और उसको सर्च रिजल्ट में टॉप पे लेके जाएं, ताकि जितने भी यूजर्स हैं वो आपकी वेबसाइट पे आएं और आपकी प्रोडक्ट है या सर्विसेज है उसको वो बाय करें या आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक ज्यादा आए। तो इसको कहते हैं हम Search Engine Optimization.
सर, आपने SEO के हवाले से बताया ये क्या होता है, इसकी क्या प्रोसीजर है। अब ये बताएं ये क्यों ज़रूरी है, SEO जो है ये क्यों ज़रूरी है?
देखिए, ये दोनों जो सिस्टम्स होते हैं, सबसे पहले क्रॉलर क्या करता है, जो Search Engine क्या करता है कि आपकी वेबसाइट पे जाता है, वहां पे जाके मुख्तलिफ पेजेस को रीड करता है, उसके मुख्तलिफ URLs को रीड करता है, जो आपकी वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन है आपको पता है दुनिया में मिलियंस ऑफ वेबसाइट्स हैं, वो सब की इंफॉर्मेशन उसने कलेक्ट करनी है, collect करके क्रॉल करनी है और उसको इंडेक्स करना शुरू कर देना है।
Okay okay.
Index जब वो करता है तो इंतहाई Search Engine ऑप्टिमाइज्ड पेज जो होता है, जो इंतहाई रेलिवेंट क्यूरी होती है यूजर के, वो उसको सामने ले आता है।
Okay.
और अगर आपका पेज Search Engine ऑप्टिमाइज्ड नहीं है तो जो क्रॉलर होता है वो उसको हाथ भी नहीं लगाएगा, इंडेक्स तो कर देगा, वो रिजल्ट्स नहीं सामने लेके आएगा।
Okay.
अच्छा, अब ये रिजल्ट्स जब लेके आता है Search Engine, उसके बाद क्या प्रोसेस होता है? उसके बाद यूजर्स आपकी जो वेबसाइट है उसको प्रेस करता है, उसको लिंक विजिट करता है।
ओके।
जब लिंक विजिट करता है तो आपकी प्रोडक्ट पे एक विजिटर आ जाता है। गूगल उस विजिटर्स को भी पढ़ता है कि कितने विजिटर्स आपकी वेबसाइट पे आए हैं।
सर, अभी आपने हमें बताया क्यूरीज के बारे में, आप ज़रा इसका डिटेल बता सकते हैं कि क्यूरीज की क्या क्या टाइप्स हैं और इसके क्या क्या फंक्शंस हैं?
जी बिल्कुल, देखिए Search Engine को समझने के लिए और अपनी वेबसाइट को SEO ऑप्टिमाइज करने के लिए Search Engine की क्यूरीज को समझना बहुत ज़रूरी है।
Okay.
तो मेरे वो भाई जो कि यूज़र हैं, जो SEO एक्सपर्ट्स हैं या SEO अभी स्टूडेंट हैं वो SEO के, ये उनके लिए भी इंफॉर्मेटिव होगा कि 3 टाइप्स की क्यूरीज होती हैं Search Engine की।
okay.
उसे हम कहते हैं NIT queries, NIT queries.
Okay, NIT queries.
NIT का मतलब यह है कि एक होती है नेविगेशनल क्यूरी, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कौन कौन सी क्यूरी किस काम आती है।
Okay
उसके बाद होती है इंफॉर्मेटिव क्यूरी, उसके बाद होती है ट्रांजैक्शनल क्यूरीज।
okay.
अब ये Search Engine इन 3 टाइप की क्यूरीज को लेता है जो कि जानी जाती हैं ज्यादातर। अब नेविगेशनल क्यूरी क्या करती है कि जब भी कोई वेबसाइट गूगल पढ़ता है, सबसे पहले उसका नाम भी पढ़ता है। मिसाल के तौर पे जब आपने नेविगेशनल क्यूरी, आपका एक्सपीरियंस होगा, नेविगेशनल क्यूरी क्या होती है कि किसी भी कंपनी के नाम से आपने किसी वेबसाइट को सर्च किया है। मिसाल के तौर पे आपने गूगल में गई और गूगल में जाके फेसबुक लिखा, तो आपकी इंटेंशन है फेसबुक जो ब्रांड है उसको फाइंड करने की।
जी जी।
इसी तरीके से आपने बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं, जब ब्रांड्स का नाम आप टाइप करें तो वो ब्रांड की वेबसाइट टॉप पे आती है, वो होती है नेविगेशनल सर्च क्यूरी।
ओके।
उसको वो नेविगेट करता है कि उसका जो सर्च वो जो URL है वो क्या है। उसके बाद आती है इंफॉर्मेटिव क्यूरी।
ओके।
अब इंफॉर्मेटिव क्यूरी जो है वो इंतहाई इंपॉर्टेंट है, वो तमाम दुनिया की जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो उसको सर्च करता है।
ओके।
अब बहुत सारे जो हमारे SEO experts हैं वो इंफॉर्मेटिव क्यूरी पे काम करते हैं, क्योंकि गूगल ने उसी क्यूरी को रीड करके अपने पास लेके आना। तो उसके बाद होती है ट्रांजैक्शनल क्यूरी। अब ये ट्रांजैक्शनल क्यूरी वो होती है जब आपने किसी प्रोडक्ट को बाय करना होता है। मिसाल के तौर पे आपने कोई बाय करना है स्पेसिफिक गैलेक्सी S3, तो वो उस प्रोडक्ट के पेज को उस प्रोडक्ट को डिस्प्ले करवाएगा, तो उसे कहते हैं ट्रांजैक्शनल, जब आपकी इंटेंशन होगी किसी भी चीज़ को बाय करने के लिए।
जी। ओके।
तो ये थ्री टाइप्स की अगर क्यूरी समझी जाए तो SEO बहुत ही आसान हो जाती है।
हम्म। ओके।
हमारे बहुत सारे SEO यूजर्स क्या करते हैं कि वो ये नहीं देखते कि गूगल का या Search Engine का बिहेवियर क्या है उन क्यूरीज के लिए, उन डिफरेंट क्यूरीज के लिए।
हम्म।
क्या प्रोडक्ट की क्यूरी के लिए डिफरेंट तरीकेकार आपने इख्तियार करना है, क्योंकि हर एक क्यूरी के लिए गूगल के डिफरेंट टाइप्स के एल्गोरिदम्स हैं, उसके डिफरेंट टाइप की Search Engine Optimization की उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
तो बाज़ औक़ात यूज़र क्या करता है कि नेविगेशनल क्यूरी पे जो चीज़ हमें नेविगेशनल पे चाहिए वो कर रहे होते हैं इंफॉर्मेटिव क्यूरी पे, जो इंफॉर्मेटिव पे चाहिए वो कर रहे होते हैं प्रोडक्ट क्यूरी या जिसे हम ट्रांजैक्शनल क्यूरी भी कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत ज़रूरी है क्यूरीज को समझना।
जी सर, क्योंकि उनको इन क्यूरीज का पता नहीं है कि क्या इनके फंक्शन है और ये क्या काम है।
जी जी बिल्कुल।
Thank you sir, आपने मुझे बताया, इनको क्लियर किया व्यूअर्स के लिए। सर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि क्या SEO एक प्रोफेशनल के तौर पे भी लिया जा सकता है?
जी बिल्कुल, SEO तो ऑब्वियसली ये प्रोफेशन के तौर पे लिया जा सकता क्या कि ये हमारे अब तो SEO एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की आपकी एक जॉब बन गई हुई है, आपका प्रोफेशन बन गया है और ये बड़ा बड़ा हाई पेइंग प्रोफेशन है।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान में इसको इस तरीके से लिया जाता है, इसको पाकिस्तान में बहुत सीरियस नहीं इसको लिया जाता Search Engine Optimization को।
हम्म।
हालांकि अगर आपकी वेबसाइट Search Engine ऑप्टिमाइज्ड होगी,
जी।
अच्छा वो किस तरीके से होगी उसके लिए हम एक अलग प्रोग्राम करेंगे कि हम अपनी वेबसाइट को किस तरीके से ऑप्टिमाइज कर सकते हैं।
हम्म। Okay, sure sir.
अगर आपकी वेबसाइट ऑप्टिमाइज होगी तो Search Engine पे आएगी। अब जो एक्सपर्ट होगा SEO का, सिर्फ वही बंदा ये काम कर सकता है और उसके लिए आपकी सर्च, अब Search Engine पे लाने के लिए क्या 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 चीज जरूरी, क्यों आप लाएंगे Search Engine पे टॉप पे?
हम्म।
क्योंकि ये इसे कहते हैं ऑर्गेनिक रिजल्ट्स। जब आपके ऑर्गेनिक रिजल्ट्स आएंगे और आप कोई भी एडवर्टाइज ना करें और ऑर्गेनिक आपकी वेबसाइट टॉप पे आए तो वो आपके लिए हमेशा फायदेमंद होगी।
Okay. हम्म। हम्म।
तो ये ऑर्गेनिक सर्च रिजल्ट पे लाने के लिए आपको कुछ इन्वेस्ट करना पड़ता है, जो कि आपको पे करना पड़ता है SEO पीपल को, SEO experts को।
ओके।
तो ये डेफिनेटली एक प्रोफेशन के तौर पे पाकिस्तान में ये बहुत ही एक ग्रोइंग स्टेज है SEO जॉब्स की।
हम्म। सर अब आप मुझे बताइए कि SEO का कोई फ्यूचर भी है, इसमें फ्यूचर से रिलेटेड कुछ हमें बेनिफिट्स हो सकते हैं, इसके बारे में ज़रा थोड़ा गाइड कीजिए।
ये देखें, ये क्वेश्चन आपका जो है ना दो तरह का मुझे समझ आया है, जो आपने कहा है कि इसके फ्यूचर के बेनिफिट क्या हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
आप क्या यूजर्स के हवाले से पूछ रही हैं या कि वेबसाइट्स के हवाले से पूछ रही हैं? मैं आपको दोनों के जवाब दे देता हूं।
जी सर।
अगर आप यूजर्स के हवाले से पूछ रही हैं उनका फ्यूचर, तो ऑब्वियसली ये तो बहुत ही ब्राइट फ्यूचर है, क्योंकि अगला दौर है ही डिजिटल, और डिजिटल और Search Engine Optimization और डिजिटल मार्केटिंग तकरीबन तकरीबन मिलते जुलते हैं।
ओके। हम्म।
मगर जब आप देखें कि फ्यूचर जो है वेबसाइट्स के हवाले से, ऑब्वियसली अगर आप एक वेबसाइट को Search Engine Optimization के हवाले से एक वेबसाइट बनाएं और उसके ऊपर अप्लाई करें Search Engine सारी SEO की जितनी भी इम्प्लीमेंटेशन है उस पर अगर आप अप्लाई करें तो ऑब्वियसली आपकी वेबसाइट हमेशा के लिए टॉप पे रह सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, इसमें हम कुछ ऐसी चीज़ों पे भी डिस्कस कर लेते हैं Search Engine Optimization के हवाले से कि आपको करना क्या है, हमारे यूज़र्स को करना क्या है अगर वो चाहते हैं कि अपनी वेबसाइट को टॉप पे लेके आना, तो Search Engine किस तरीके से उसको बिहेव करेगा, Search Engine किस तरीके से बिहेव करेगा। तो Search Engine की लॉजिक क्या होती है? ये जब 1996 में गूगल जब पैदा हुआ था, उस वक्त उसने ये एक इस्तिलाह बनाई, क्योंकि गूगल ने जब ये Search Engine बना रहे थे तो इन्होंने सोचा, इनका जो प्लान था वो ये था कि जो क्यूरीज हैं, रिजल्ट्स हैं, जो सर्च के रिजल्ट्स हैं, वो यूजर को बहुत ही अच्छे मिलने चाहिए, जो इनके गूगल के यूजर्स थे या किसी भी Search Engine के यूजर के जो यूजर्स होते हैं, उनका सबसे पहले मकसद ये होता है कि हमारे जो यूजर्स हैं हम उनको बहुत ही अच्छी चीज प्रोवाइड करें, उनको रिजल्ट एग्जैक्टली रेलिवेंट रिजल्ट मिले।
जी सर। ओके। जी। हम्म। हम्म। ओके। ओके। हम्म।
अब रेलिवेंट रिजल्ट किस तरीके से मिलते थे? इन्होंने एक एल्गोरिदम बनाया। जब एल्गोरिदम बनाया, अब उस एल्गोरिदम में इन्होंने रखा कि एक वेबसाइट है, उस पर टाइटल्स होने चाहिए, उस पर डिस्क्रिप्शंस होनी चाहिए, उस पर कीवर्ड्स होने चाहिए, उस पर कंटेंट होना चाहिए, उस पर इमेजेस होने चाहिए, उसकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है ये चीज होगी तो हम उस वेबसाइट को टॉप पे लाएंगे।
हम्म। ओके।
अब जो लोग जिनकी वेबसाइट्स थी, अब Search Engine, आपने देखा होगा कि गूगल के बहुत सारी ऐसे कोर्सेज हैं जो कि Search Engine Optimization पर बड़ा जोर देते हैं, और उनकी ख्वाहिश ये होती है कि वो यूजर जो हैं वो हमारे Search Engine के मुताबिक वेबसाइट बनाएं ताकि हम उनकी वेबसाइट को क्रॉल करके हमारे यूजर्स को अच्छे रिजल्ट्स दे सकें।
हम्म। जी सर। हम्म। जी सर।
तो ये बेनिफिट ऑब्वियसली दोनों के लिए है। ये एक Search Engine के लिए भी बेनिफिट है क्योंकि इंतहाई रेलिवेंट रिजल्ट्स मिलते हैं, और एक जो वेबसाइट का ऑनर है ये उसके लिए भी बहुत रेलिवेंट है क्योंकि उसे भी मिलते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, उसको ऑर्गेनिक रिजल्ट्स मिलते हैं।
हम्म। उसका हम्म सर, आप हमें ये बताएं कि जो Search Engine है ये SEO को क्यों प्रेफर करता है?
तो मैंने पहले आपको बताया कि ये सिर्फ एक वेबसाइट के ऑनर की ही डिमांड नहीं होगी, उसी का फायदा नहीं होगा, ये Search Engine का अपना भी फायदा होगा।
ओके।
क्योंकि Search Engine के जो एल्गोरिदम्स बने होते हैं वो एल्गोरिदम्स होते हैं कि एक वेबसाइट पे टाइटल होना चाहिए, एक वेबसाइट पे डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए, एक वेबसाइट पे कीवर्ड्स होने चाहिए, उस पे कंटेंट अच्छा होना चाहिए, उस पे इमेजेस अच्छे होने चाहिए, अगर वो वीडियो है वीडियोस अच्छी होनी चाहिए।
हम्म हम्म
और ये सारे का सारा कंटेंट अगर Search Engine Optimization के एल्गोरिदम के मुताबिक होगा तो वो आपकी वेबसाइट को अपने यूजर्स तक पहुंचाएगा, क्योंकि आपकी वेबसाइट यूजर्स के बहुत ही रेलिवेंट होगी।
हम्म
सो सबसे पहला मकसद जो Search Engine का होता है वो ये होता है कि जो यूजर हमारे पास आए उसको मैं बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स दिखाऊं। अब जब यूजर बेहतरीन रिजल्ट्स देखता है वो उसी Search Engine पे स्टिक होता है, क्योंकि उसे रेलिवेंट रिजल्ट मिलते हैं। सो फॉर एग्जांपल, पहले हमारे पास आप देखें याहू था, MSN था, ये जो Search Engine थे, आस्क Search Engine था, वो Search Engine बहुत बड़े बड़े Search Engine थे, मगर जब उसमें आप कोई भी क्यूरी लिखें वो जो रिजल्ट्स लेके आते थे वो रेलिवेंट नहीं थे।
ओके। जी। हम्म ओके।
गूगल ने रेलिवेंसी पे जोर दिया, जिसकी वजह से गूगल ने एक इसको मुतारिफ कराया Search Engine Optimization को कि अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज करें, अपनी वेबसाइट को इस तरीके से आपने उसको स्ट्रॉन्ग किस तरीके से करना है।
हम्म
फिर उसके बहुत सारे फैक्टर्स बनाए, उसमें फैक्टर्स लिखे गए, इनकी क्यूरीज बनाई गई।
हम्म
उस क्यूरीज में फैक्टर क्या है कि आपकी वेबसाइट जो है, अब मजे की बात यह है कि हम वो जो फैक्टर्स हैं उस पर भी एक अलग प्रोग्राम हो सकता है, क्योंकि अगर फैक्टर्स गिनवाना चाहें तो ये घंटों की वो भी डिस्कशन है कि ये फैक्टर्स क्या होते हैं।
ओके। हम्म हम्म नहीं, श्योर सर, इंशाल्लाह हम ज़रूर इसके हवाले से भी प्रोग्राम रखेंगे।
हाँ, इंशाल्लाह इस पे भी हम इस बल्कि नेक्स्ट प्रोग्राम ही इसी के हवाले से कर लेंगे। तो ये फिर एक फैक्टर्स बनाए, उस फैक्टर के मुताबिक इसने वेबसाइट को क्रॉल करना है, क्रॉल करके तो इसने रिजल्ट्स को शो कर देना है।
इंशाल्लाह।
तो इस प्रोग्राम में हमने Search Engine Optimization का जिक्र सिर्फ किया है, अभी ये नहीं बताया कि Search Engine Optimization किस तरीके से की जाती है, एक वेबसाइट पे किस तरीके से की जाती है।
ओके।
तो Search Engine Optimization बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने अपनी वेबसाइट को टॉप पे लेके आना है, आपको Optimization की ज़रूरत होगी।
ओके।
आप अपनी वेबसाइट को Search Engine के मुताबिक उसको ऑप्टिमाइज करें, उसके इमेजेस को बेटर करें, उसके टाइटल्स को बेटर करें, उसके कंटेंट को बेटर करें, इस तरीके से आप पूरी की पूरी वेबसाइट को Search Engine की क्यूरीज के मुताबिक करें तो आपकी वेबसाइट और आपका बिजनेस टॉप पे आएगा ऑर्गेनिक सर्च रिजल्ट्स में।
Thank you so much sir. नाज़रीन, हमने आज आपको SEO के बारे में बताया कि ये क्या होता है। नेक्स्ट प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि इसको किस तरह इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, कि आप अपनी वेबसाइट को किस तरह टॉप पे ला सकते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।